नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
विधानसभा घेराव में छात्रों पर लाठीचार्ज, पुलिस ने छोड़े आंसू गैस। Jharkhand में 60-40 के नियोजन नीति के विरोध में छात्रों ने विधानसभा घेराव किया है। खतियान आधारित नियोजन नीति की मांग करते छात्रों ने पुरानी विधानसभा के समीप इस मैदान से इस आंदोलन की शुरुआत की। सैकड़ों की संख्या में छात्रों ने हाथ में पोस्टर लिए विधानसभा की ओर कूच किया। इस विरोध प्रदर्शन और विधानसभा घेराव करने आए छात्रों पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया। साथ ही पुलिस और छात्रों के बीच झड़प भी हुई है। लाठीचार्ज के बाद आंदोलन कर रहे छात्र इधर उधर भागने लगे। बताया जा रहा है कि छात्रों ने भी पुलिस पर पत्थर फेंके हैं और जवाबी कार्रवाई करते हुए प्रशासन ने भी उन पर पत्थर फेंके। बता दें कि इस झड़प के बाद छात्रों ने जगन्नाथ मंदिर के पास लगे बैरिकेडिंग को तोड़कर विधानसभा के बगल वाले खेत तक पहुंच गए, जहां प्रशासन ने छात्रों को रोकने की कोशिश की। जमशेदपुर में एक कोरोना पॉजिटिव, H3N2 के दो संदिग्ध। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले में कोरोना के केस एक बार फिर सामने आ रहे हैं। गुरुवार को जिले में एक मरीज में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है। बरीडीह के रहने वाली 34 वर्षीय महिला का इलाज टाटा मोटर्स अस्पताल में चल रहा है। महिला को इलाज के लिए 21 मार्च को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। बता दें, गुरुवार को जिले में कुल 38 लोगों की कोरोना जांच हुई। अब पूरे जिले में 9 सक्रिय केस हैं। एक दिन पहले दो कोरोना पॉजिटिव मिले थे। स्वास्थ्य विभाग ने बताया है कि कोरोना के रोगियों में पुराने ही लक्षण सामने आ रहे हैं, कोई भी नए लक्षण सामने नहीं आ रहे हैं। लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन सावधान रहना बहुत जरूरी है। स्वास्थ्य विभाग जांच अभियान तेज करने जा रहा है। जयराम महतो हिरासत में, लाठी खाने के बाद बोले, भगत सिंह के शहादत दिवस पर पुलिस गोली भी चलाएगी। Jharkhand की राजधानी Ranchi में जयराम महतो पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया है। पुलिस के साथ झड़प में उनकी गंजी फट गई। पुलिस ने जयराम महतो को शाम तक के लिए हिरासत में ले लिया है। Ranchi में पुलिस की लाठी खाने के बाद टाइगर जयराम महतो ने कहा है कि आज शहीद भगत सिंह का शहादत दिवस है, हम डरने वाले नहीं हैं। आज डर गए तो हमें कभी अपना हक नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा है कि अब किसी बात का डर नहीं है, हमारा आंदोलन जारी रहेगा। बता दें, जयराम महतो ने कहा है कि राज्य में 2 लाख से अधिक नौकरी लोगों को मिलनी है। अगर यही नीति रही तो Jharkhand में 1.5 लाख बाहरी लोगों को नौकरी मिल जाएगी। यहाँ के लोग नौकरी से वंचित रह जाएंगे, फिर Jharkhand क्यों बना। उन्होंने कहा है कि हम शांतिपूर्ण तरीके से धरना प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन पुलिस ने दल बल के साथ छात्रों पर लाठीचार्ज किया। रबर के बुलेट भी दागे हैं, जिसमें कई छात्र घायल हो गए। उन्होंने कहा है कि भगत सिंह के शहादत दिवस पर अगर पुलिस हमारे ऊपर गोली भी चलाएगी तो हम उससे भी नहीं डरेंगे, हम पीछे नहीं हटेंगे।
नितिन गडकरी ने कहा, अमेरिका की तरह हो जाएगी Jharkhand की सड़कें। Ranchi से वाराणसी तक का सफ़र बस दो घंटे में पूरा हो जाएगा। मुझे कई बार Ranchi आने का मौका मिला। जब भी मैं यहां आया तो सबसे पहले मुझसे पूछा जाता है कि Ranchi जमशेदपुर रोड का क्या हुआ, लेकिन अब यह सवाल नहीं पूछा जाएगा। ये तमाम बातें परिवहन एवं राज्य मार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने Ranchi में कही। बता दें कि केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने Ranchi में बयालीस सौ सतासी करोड़ की इक्कीस परियोजनाओं का शिलान्यास किया है। बता दें, यह कार्यक्रम पुराने हाई कोर्ट से सटे मैदान में आयोजित किया गया था। आगे उन्होंने कहा है कि इन योजनाओं का शिलान्यास बस ट्रेलर है, फिल्म अभी बाकी है। साथ ही उन्होंने कहा है कि योजनाओं के बारे में बताने को बहुत कुछ है, लेकिन मैं ये सब बातें नहीं कहूँगा। मैं बस इतना ही कहूँगा कि ये सभी योजनाएं 2024 तक पूरी हो जाएगी। वह आगे कहते हैं कि अगर पूरे देश भर में कहीं डबल डेकर एलिवेटेड रोड है तो वह Ranchi में बन रही है और जल्द ही जमशेदपुर में भी बनेगा। राहुल गांधी को सजा के विरोध में Ranchi में प्रदर्शन। मोदी सरनेम पर टिप्पणी करने की वजह से राहुल गांधी को सजा हुई है तो Jharkhand कांग्रेस ने इसका जमकर विरोध किया। राजधानी Ranchi में अल्बर्ट एक्का चौक पर एकजुट होकर कांग्रेस पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने जमकर नारेबाजी की। बता दें, Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अगुवाई में हुई इस विरोध प्रदर्शन में पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोध कांत सहाय ने भी भाग लिया। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि देश की आज़ादी में अहम भूमिका निभाने वाले गांधी परिवार को डराने की कोशिश करने वाला औंधे मुंह गिरेगा। एक बात पर पांच जगह मुकदमा कराया जा रहा है। जहां सहूलियत हो वहां अपनी फौज खड़ी करके राहुल गांधी को सजा दिलाने की कोशिश की गई है। हम कोर्ट में मामला को ले जाएंगे। सरहुल के दिन पाहन करते हैं भविष्यवाणी। आदिवासी सदियों से जंगलों में रहते आए हैं, प्रकृति की पूजा करते हैं। इनकी जीविका कृषि पर निर्भर है। सरहुल के दिन ही आदिवासी कृषि कार्य शुरू करते हैं, खासकर गेहूं की नई फसल की कटाई भी शुरू होती है। बता दें, सरहुल के पर्व के साथ प्रकृति और परंपराएं भी जुड़ी हुई हैं। इसी दिन पता चलता है कि इस वर्ष अकाल पड़ेगा, अच्छी बारिश होगी। परंपरा है कि सरहुल पर्व के दौरान गांव का पुजारी, जिसे पाहन भी कहते हैं, भविष्यवाणी करते हैं कि गांव में अच्छी वर्षा होगी या फिर अकाल पड़ेगा। इसके लिए पाहन मिट्टी के तीन पात्र लेते हैं, जिसमें ताज़ा पानी भरते हैं। अगले दिन सुबह सुबह मिट्टी के तीनों पात्र को बारी बारी से देखते हैं और तब भविष्यवाणी करते हैं कि इस साल गांव में अकाल पड़ेगा या अच्छी वर्षा होगी। Jharkhand के उत्पाद विभाग में एक हज़ार छियासठ में से आठ सौ अट्ठासी पद रिक्त। Jharkhand में उत्पाद विभाग में अधिकारी से लेकर कर्मचारी तक के पद रिक्त हैं। विभाग में वर्षों से नियुक्ति नहीं हुई है। उत्पाद विभाग में सृजित कुल एक हज़ार छियासठ पद में से वर्तमान में आठ सौ अट्ठासी पद रिक्त हैं। विभाग में पदाधिकारी से लेकर कर्मचारी तक के पद पर मात्र एक सौ अठहत्तर लोग ही कार्यरत हैं। बता दें, नियुक्ति का आलम यह है कि राज्य में मात्र तैंतीस उत्पाद सिपाही कार्यरत हैं। प्रत्येक जिला के लिए औसतन दो सिपाही भी नहीं हैं।
राज्य में उन्नीस सहायक अवर निरीक्षक व सैंतालीस अवर निरीक्षक कार्यरत हैं। राज्य में अवैध शराब का कारोबार रोकने से लेकर नियम अनुरूप शराब की बिक्री सुनिश्चित कराने की जिम्मेदारी इन पर है। राज्य में शराब की खपत के साथ अवैध कारोबार भी बढ़ा है। टीबी मुक्त Jharkhand का सपना होगा साकार। दो सप्ताह से अधिक खांसी हो, शाम को बुखार आए, छाती में दर्द महसूस हो, भूख का एहसास नहीं हो, वजन कम होता जाए या बलगम में खून आ रहा हो, ऐसे लक्षण दिखे तो सावधान हो जाए। ये टीबी के लक्षण हैं, इसे हल्के में नहीं ले। स्वास्थ्य केंद्र जाकर जरूर जांच कराएं। आप जागरूक होंगे तो समय से इलाज कराने से आप जल्द स्वस्थ हो जाएंगे। बता दें 24 मार्च को विश्व क्षय रोग टीबी दिवस है। टीबी एक्सपर्ट कहते हैं कि टीबी मरीज अगर इलाज नहीं कराए तो उसकी लापरवाही से एक साल में 10 से 15 लोग प्रभावित हो सकते हैं। टीबी मुक्त Jharkhand का सपना साकार करने के लिए स्वास्थ्य विभाग युवाओं को वर्कशॉप के जरिए जागरूक करने में जुटा है। पंचायत प्रतिनिधियों को जागरूक कर टीबी मरीजों की खोज करने और मुफ्त इलाज के लिए स्वास्थ्य केंद्र तक पहुंचाने में मदद करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। सरहुल में लाल पाड़ वाली सफ़ेद साड़ी पहनती है आदिवासी महिलाएं। Jharkhand, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और मध्य प्रदेश के आदिवासियों का एक महत्वपूर्ण पर्व है सरहुल। सरहुल प्रकृति से जुड़ा पर्व है। इस दिन साल के फूल की जितनी अहमियत होती है उतनी ही अहमियत लाल पाड़ वाली सफ़ेद साड़ी की भी होती है। बता दें सरहुल के दिन प्रकृति की पूजा होती ही है, लोग नृत्य भी करते हैं। इस दिन पुरुष गंजी और धोती के साथ लाल गमछा अपने पास रखते हैं, वहीं महिलाएं लाल पाड़ वाली सफ़ेद साड़ी पहनती हैं। साढ़े चार लाख में बेचा गया नवजात सकुशल बरामद। चतरा सदर पुलिस ने नवजात बच्चे को बेच देने के मामले का उद्भेदन करते हुए नवजात बच्चे को सकुशल बरामद कर लिया है। इसमें संलिप्त ग्यारह लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इसके साथ ही एक लाख चौंसठ हजार नकद व चार मोबाइल जब्त किया गया है। इसमें नवजात की मां के पास से एक लाख, रामनंदन के पास से उनचास हजार व सरोज कुमार के पास से पंद्रह हजार नकद जब्त किया गया है। मिशन 2024 को देखते हुए बूथ को मजबूत करने में जुटी बीजेपी। प्रदेश भाजपा ने राज्य स्तर पर संगठन की मजबूती के उपाय तेज कर दिए हैं। बूथ सशक्तिकरण अभियान को बल देने एवं संगठनिक संरचना को जमीनी स्तर पर मजबूती प्रदान करने के लिए 24 मार्च से 27 मार्च तक पार्टी की प्रमंडल स्तरीय संगठनिक बैठक बुलाई गई है। भाजपा के प्रदेश महामंत्री एवं मुख्यालय प्रभारी डॉक्टर प्रदीप वर्मा ने जानकारी देते हुए बताया है कि 24 मार्च को 11 बजे दोपहर से dumka स्टेडियम में संताल परगना प्रमंडल की बैठक होगी। इसमें नेता, विधायक दल एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, प्रदेश संगठन महामंत्री करमबीर सिंह एवं प्रदेश महामंत्री डॉक्टर प्रदीप वर्मा शामिल होंगे। विधानसभा के अंदर हंगामे के बीच cm Hemant ने नियोजन नीति का दिया जवाब। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने गुरुवार को विधानसभा में विपक्ष की चुनौतियों को स्वीकार करते हुए उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान समेत तमाम मुद्दों पर अपने अंदाज में जवाब दिया। विधानसभा में जोरदार हंगामे के बीच सदन को संबोधित करते हुए उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा कि उन्नीस सौ बत्तीस हमारा मुद्दा था, रहेगा और पहले तो रहा ही है।
cm Hemant ने नियोजन नीति से उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान को हटाने के निर्णय पर कहा है कि शेर का बच्चा हूँ, दो कदम पीछे आया हूँ ताकि लंबी छलांग लगा सकूँ। भाजपा पर हमला जारी रखते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि जिन लोगों ने न खाऊंगा और न खाने दूंगा का नारा दिया था, वही लोग अब न काम कर रहे हैं और न काम करने दे रहे हैं। नई नियोजन नीति के विरोध में विधानसभा घेराव, छात्रों पर लाठीचार्ज। Jharkhand विधानसभा सत्र के अंतिम दिन नई नियोजन नीति में व्याप्त विसंगतियों को लेकर गुरुवार को छात्रों ने विधानसभा मार्च निकाला। इस दौरान छात्रों को नियंत्रित करने के लिए पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा और आंसू गैस के गोले भी दागने पड़े। बता दें कि पिछले तीन महीने से राज्य में नई नियोजन नीति को लेकर मामला गर्म है। गुरुवार को Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के बैनर तले राज्य भर के छात्रों ने विधानसभा का घेराव किया। इस दौरान छात्रों के पुलिस से झड़प भी हो गई। राज्य भर से आ रहे छात्रों को जहां कई जगहों पर रोका गया, वहीं विधानसभा पहुंचे छात्रों को भी पुलिस ने आगे बढ़ने से रोक दिया, जिसके बाद छात्रों ने अपनी मांगों के समर्थन में नारेबाजी शुरू कर दी है। रामनवमी को लेकर अलर्ट पर धनबाद पुलिस। रामनवमी में सुरक्षा व्यवस्था को लेकर धनबाद पुलिस इस बार काफ़ी सतर्क है। शहर में मॉक ड्रिल शुरू हो गया है। हर चौक चौराहे पर भारी संख्या में पुलिस बल पहुंचकर क्षेत्र का मुआयना कर रही है। जिला पुलिस को पुलिस मुख्यालय ने अतिरिक्त सुरक्षा बल भी मुहैया कराए हैं। भौगोलिक दृष्टिकोण से सुरक्षा बलों को शहर की पूरी जानकारी दी जा रही है। ट्रैफिक पुलिस खुद उन पुलिसकर्मियों को इलाके में घुमा रहे हैं ताकि शहर की भौगोलिक जानकारी सुरक्षा कर्मियों को हो सके। ऐसे तो रामनवमी को लेकर धनबाद पुलिस पहले से ही हाई अलर्ट पर है। पूरे जिले को छह जोन में बांटकर सुरक्षा व्यवस्था की तैयारी की गई है। शहर के अलावा गोविंदपुर, झरिया, कतरास, निरसा, सिंदरी के कुछ इलाकों में पुलिस की विशेष चौकसी रहेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को घेरने के साथ कांग्रेस नेताओं पर भी गरज रहे बाबूलाल मरांडी। बाबूलाल के रूप में भाजपा को Jharkhand में फायर ब्रांड नेता मिल गया है। बीजेपी उनको हर मुद्दे पर आगे करती आई है। मरांडी भी विपक्ष को घेरने का एक भी मौका नहीं छोड़ते, चाहे भ्रष्टाचार के मामले हो या विधि व्यवस्था में चूक का। हेमंत सोरेन पर लगातार हमलावर होते रहे हैं। बता दें, वर्तमान में कांग्रेस नेताओं पर भी खूब गरज रहे हैं। बन्ना गुप्ता को तो सबसे निकम्मे मंत्री का खिताब ही दे दिया है। इधर विदेश दौरे के बाद राहुल गांधी भी उनके निशाने पर हैं। गुरुवार को सूरत सिविल कोर्ट में मिली राहुल गांधी को दो साल की सजा पर भी प्रतिक्रिया दी है। पूजा सिंघल ने कहा, मेरे ऊपर लगे आरोप बेबुनियाद और निराधार। मनी लॉन्ड्रिंग मामले के आरोपी निलंबित आईएएस पूजा सिंघल कोर्ट में हाजिर हुई। पूजा सिंघल की ओर से दाखिल डिस्चार्ज पिटीशन पर सुनवाई की गई। ईडी की विशेष न्यायाधीश प्रभात शर्मा की अदालत में पूजा सिंघल सशरीर हाजिर हुई। ईडी ने कार्रवाई करते हुए वर्ष 2022 में पूजा सिंघल पर छापेमारी की थी, जिसमें उनके सीए सुमन सिंह के घर से उन्नीस करोड़ रुपए बरामद हुए थे। बता दें, पूजा सिंघल ने कोर्ट में डिस्चार्ज पिटीशन दाखिल किया था और आग्रह किया था कि उनके ऊपर जो भी आरोप हैं वह बेबुनियाद हैं। गुरुवार को पूजा सिंघल डिस्चार्ज पिटीशन को लेकर विशेष न्यायाधीश प्रभात कुमार शर्मा की कोर्ट में दोनों ओर से बहस हुई।
भाजपा बताए नौकरी किसे देनी है, मूलवासी आदिवासी को या बाहरी को? मुख्यमंत्री। Jharkhand बजट सत्र 2023 के अंतिम दिन सदन में अपनी बात रखते हुए cm Hemant सोरेन ने कहा है कि बीजेपी यह बताए कि वो नौकरी किसे देना चाहती है, उन्हें जो Jharkhand के मूलवासी आदिवासी हैं या फिर उन्हें जो बाहरी हैं। बीजेपी को इस मामले पर अपना स्टैंड साफ करना चाहिए। सीएम ने कहा है कि Jharkhand में स्थानीय नीति को लेकर के हमने जो नियम बनाया था उस नियम में नीचे की नौकरियों में सिर्फ Jharkhand के लोगों को नौकरी देने का प्रावधान था। बीजेपी के लोगों ने उसका क्या हश्र कर दिया है वह किसी से छुपा हुआ नहीं है। बीजेपी को लोग यह चाहते ही नहीं कि Jharkhand के लोगों को नौकरी मिले। बता दें, हेमंत सोरेन ने कहा है कि एक कट्टर विचारधारा के लोग हैं। उन्नीस सौ बत्तीस और बाकी मुद्दे को लेकर किसी तरह की परेशानियां खड़ी होगी वह हमें पता था। बीजेपी के लोग इसमें दिक्कत करेंगे और वह आ ही गया। विचित्र बात है कि Jharkhand के मूलवासी और आदिवासी लोगों को मदद कैसे हो, इसे भाजपा के लोग समझते ही नहीं। सदन में Hemant का ऐलान उन्नीस सौ बत्तीस है और रहेगा। Jharkhand विधानसभा में गुरुवार को cm Hemant सोरेन उन्नीस सौ बत्तीस के मामले पर अपनी स्थिति स्पष्ट कर दी है। उन्होंने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस हमारा है और रहेगा। उन्नीस सौ बत्तीस हमारे पूर्वजों का संकल्प रहा है, इसलिए उससे पीछे हटने का कोई सवाल ही नहीं है। सोरेन ने कहा है कि हम लोगों ने तीन साल का कार्यकाल पूरा किया है और बेहतरीन काम किया है। दो साल कोरोना वायरस में गया है, बचे हुए साल में हम लोग बेहतरीन तरीके से काम करेंगे। हम लोगों ने दस लाख किसानों को ऋण उपलब्ध कराया है। महिलाओं, किसानों, बुजुर्गों, अनुबंध कर्मियों, दिहाड़ी मजदूरों की बच्चियों को हम लोगों ने लाभ देने का काम किया है। गोली नहीं अब बोली से मात खाएंगे नक्सली। गोली, बंदूक और हथियार के साथ साथ Jharkhand पुलिस अब नई नई तकनीक और उपाय के जरिए नक्सलियों को पछाड़ने की तैयारी में है। गोली नहीं अब बोली से नक्सलियों को मात देने की तैयारी है। इस बार पुलिस स्थानीय भाषा को हथियार के रूप में इस्तेमाल कर रही है। कहते हैं बातें इंसान को भीतर तक भेद देती है। नक्सलियों के खिलाफ Jharkhand पुलिस कुछ इसी तरह के उपाय इस्तेमाल में ला रही है। गोली नहीं अब बोली से मात खाएंगे नक्सली। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। Jharkhand पुलिस नक्सलियों के खिलाफ अभियान में अब लोकल लैंग्वेज को अपना हथियार बनाया है। इन पोस्टर्स के माध्यम से पुलिस ग्रामीणों को जागरूक कर रही है, जिसका असर भी सामने नजर आ रहा है। नियोजन नीति का विरोध कर रहे युवाओं पर लाठीचार्ज। गुरुवार को नियोजन नीति में बदलाव की मांग को लेकर विधानसभा के घेराव करने जा रहे बेरोजगार युवाओं पर पुलिस द्वारा किए गए लाठीचार्ज पर बाबूलाल मरांडी ने प्रतिक्रिया दी है। प्रदर्शनकारी अभ्यर्थियों पर कार्रवाई की निंदा करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि छात्रों के ऊपर बरस रही लाठियां Jharkhand की इस निरंकुश सरकार की ताबूत में आखिरी कील साबित होगी। बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि Ranchi में नियोजन नीति व छात्र हित के मुद्दे को लेकर आंदोलन कर रहे छात्रों पर यह बर्बरतापूर्ण कार्रवाई बता रही है कि सोरेन सरकार के लिए राज्य के युवा केवल वोट बैंक थे और कुछ नहीं। छात्रों के ऊपर बरस रही यह लाठियां Jharkhand की इस निरंकुश सरकार की ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। धन्यवाद।